नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती को लेकर कोई भी अपडेट होती है तो आप सभी को online Adda for study YouTube channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में भी हम बात करेंगे नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में, UP TGT PGT super TET, इसके अलावा UPTET के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए कई और बड़ी और लेटेस्ट अपडेट को लेकर तो एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करते हैं। वीडियो को आप लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। आगे बढ़ने से पहले हम बात करें UPSSSC VPO की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। अगर आपका भी सपना है कि इस बार आप ग्राम पंचायत अधिकारी बने तो ये बुक आपके पास होनी चाहिए। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि 100% आपके अकॉर्डिंग टू सिलेबस इसको तैयार किया गया है। 25 से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस सेट देखने के लिए मिलते हैं, प्लस आपको 2450 से ज़्यादा बहुविकल्पीय क्वेश्चन भी। साथ ही साथ जो भी क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं वो सभी मोस्ट एक्सपेक्टेड हैं आपकी परीक्षा में आने के लिए, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। साथ ही साथ सभी क्वेश्चन की आपको सटीक उत्तरमाला और उस उत्तरमाला के साथ सभी उत्तर का व्याख्यात्मक हल भी दिया जाता है। इस बुक के साथ अगर आप प्रिपरेशन करते हैं तो आपके सिलेक्शन के जो चांसेस हैं 100% हैं। तो इस बुक को परचेस करने के लिए मैंने आपको लिंक AMAZON और FLIPKART के दोनों को वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहें तो वहां से परचेस कर सकते हैं, या फिर अगर आप इस बुक को परचेस करना चाहते हैं अपने नज़दीकी स्टोर से तो किसी भी नज़दीकी स्टोर से जाकर भी ले सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, अभी परचेस करें बेस्ट प्रिपरेशन के लिए। वापस आते हैं मुद्दे की तरफ। मुद्दा है नया शिक्षा सेवा चयन आयोग भर्तियों के लिए तैयार। फिर बात करेंगे UP TGT PGT exam super TET, इसके अलावा तमाम अपडेट को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में गठन का जो प्रोसेस है वो काफ़ी लंबे समय पहले शुरू किया गया था और नए शिक्षा सेवा चयन आयोग ही एक ऐसा आयोग है जिसके चलते उत्तर प्रदेश में आगामी सभी शिक्षक भर्तियों से संबंधित जो प्रोसेस है वो किए जाएंगे। इसी के इंतजार की वजह से पिछले कई सालों से उत्तर प्रदेश में कई ऐसी शिक्षक भर्तियां हैं जिनके विज्ञापन जारी नहीं हुए, क्योंकि अगर ये बन गया होता तो निश्चित तौर पे कई ऐसी भर्तियां होती जो उनके विज्ञापन नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से जारी होते। लेकिन इसके प्रोसेस में समय इतना लग गया कि धीरे धीरे करके 4 से 5 साल बीत गए नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बनने में। अब वो कहते हैं ना कि जब भी आए बस दुरुस्त आए, यानी कि देर आए दुरुस्त आए। इसी को लेकर जानकारी आज ही जानकारी निकली है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि फरवरी में सक्रिय हो जाएगा नया शिक्षा सेवा चयन आयोग। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग फरवरी में सक्रिय हो जाएगा। आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति के लिए आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है।
आवेदन की स्क्रीनिंग भी शुरू हो गई है। ऐसे में फरवरी में अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति हो जाएगी। नए आयोग के गठन के इंतजार में अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में अशासकीय महाविद्यालयों के अंदर दो साल से शिक्षक भर्ती फंसी हुई है। यानी कि यहाँ पे बात की जा रही है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती जो कि एक हज़ार सत्रह पदों पर निकाली गई थी और दूसरी चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर निकाली गई टीजीटी पीजीटी भर्ती, जिसको लेकर विज्ञापन यहाँ पे 2022 के अंदर जारी किया गया था। 2023 सदस्य और अध्यक्ष को कहीं ना कहीं इंतजार में निकल गया। दोनों भर्तियों के विज्ञापन जारी हुए पूरे दो साल हो चुके हैं। शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन के दौरान ही नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी। ऐसे में अशासकीय विद्यालयों के अंदर अगर बात की जाए तो यहाँ पर दोनों भर्तियों कहीं ना कहीं प्रक्रिया को रोक दिया गया था और शासन ने तय किया था कि नए आयोग के गठन के बाद ही जो इन दोनों भर्तियों को पूरा किया जाएगा। दोनों भर्तियों के लिए लगभग चौदह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। इन अभ्यर्थियों का डेढ़ साल से भर्तियां पूरी होने का इंतजार किया जा रहा है। अब ऐसे में अभ्यर्थियों का जो इंतजार है वो जल्दी ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के लिए जो आवेदन की स्क्रीनिंग है वो इसी प्रक्रिया इसी महीने की अंत की अंत में ख़त्म हो जाएगी और फरवरी की स्टार्टिंग के अंदर जो नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर जो पैनल का प्रस्ताव होगा वो शासन को भेज दिया जाएगा और आयोग के अध्यक्ष और सदस्य के बारह पदों के संबंध में जो टोटल प्रोसेसिंग अभ्यर्थी मतलब जो भी प्रोसेस करने के बाद में फाइनल जो अभ्यर्थी चुने जाएंगे अध्यक्ष और सदस्य के रूप में, उसके नामों की घोषणा कर दी जाएगी। उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों के अनुसार फरवरी में आयोग के गठन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। अभी किसी नई भर्ती के अधियाचन की तैयारी नहीं की गई है। पहले की भर्तियों को लेकर जारी विज्ञापन के तहत प्रक्रिया शुरू की जाएगी। आयोग सक्रिय होते ही अशासकीय महाविद्यालय और अशासकीय विद्यालयों में निकाली गई शिक्षक भर्ती को शुरू की जाएगा, यानी कि टीजीटी पीजीटी एग्जाम की तारीखें जारी की जाएंगी और असिस्टेंट प्रोफेसर की जो एग्ज़ाम है उनको करवाया जाएगा और उसके बाद ही उम्मीद की जा सकती है उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि UPTET के बारे में। और उसके बाद हम बात करते हैं नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, SUPERTET एग्ज़ाम को लेकर, क्योंकि SUPERTET का जो एग्ज़ाम आपको देखने के लिए मिलेगा वो भी यहाँ पर तभी आयोजित होगा जब नई शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो गठन का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो फिलहाल खुशखबरी है टीजीटी पीजीटी एग्ज़ाम के लिए और इसके अलावा नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए भी, लेकिन ये डिपेंड करेगा सरकार के ऊपर, क्योंकि सरकार किस तरीके से यहाँ पे चयन का प्रोसेस को कंप्लीट करती है। वर्तमान में जो कंडीशंस बनी है वो आप जानते हैं कि नई शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर जो गठन का प्रोसेस है वो फरवरी में कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि फरवरी के स्टार्टिंग में आप सभी के सामने जो सदस्य और अध्यक्ष के नाम है वो घोषित हो जाएंगे और फिर आयोग बनकर तैयार हो जाएगा।
अब देखना ये होगा कि आयोग बनने के बाद में क्या कोई नई भर्ती आती है कि नहीं, क्योंकि दूसरी तरफ चुनाव आयोग के माध्यम से चुनावी तारीखों को लेकर भी अनाउंसमेंट की जा रही है और जल्द ही उनके माध्यम से इसको लेकर अनाउंसमेंट की जा सकती है। तो ऐसे में देखना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा कि क्या चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश के अंदर कोई नई शिक्षक भर्ती आती है या पुरानी भर्तियों को ही कंप्लीट किया जाता है। वहीं दूसरी तरफ बात कर ली जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है स्कूल कॉलेजों के लिए भी दी गई एक जानकारी के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि ठंड का जो कहर है वो लगातार जारी है और जिस तरीके से ठंड चल रही है उसको देखते हुए फरवरी के दूसरे सप्ताह तक मौसम विभाग का कहना है कि कड़ाके की ठंड रह सकती है। उसकी सबसे बड़ी वजह है बारिश का न होना और इसी तरीके से अगर माहौल रहा तो फरवरी के मिड तक यानी कि पंद्रह फरवरी तक इस प्रकार की ठंड का सामना करना पड़ सकता है। बीच बीच में मौसम खुलेगा लेकिन इसके बावजूद ठंड जो है वो लगातार जारी रहेगी। तो स्कूल कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को लेकर एक बार फिर से नया आदेश यहाँ पर जारी किया गया है, जिसके बारे में जानकारी दी गई है कि अगर बात की जाए कक्षा नौवीं तक के नीचे के अभ्यर्थियों को यानी कि कक्षा आठवीं तक के स्कूल कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को बंद करने का निर्देश दिया गया है और ये जो निर्देश है वो आगामी 25 तारीख तक लागू रहेगा, यानी कि 25 तारीख तक स्कूल कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को बंद करने का जो आदेश है वो यहाँ पर दे दिया गया है। अब आगे देखना होगा कि किस तरीके से मौसम खुलता है या नहीं, क्योंकि अभी वर्तमान में तो मौसम खुलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है और ठंड लगातार जारी है। वहीं दूसरी तरफ UPSSSC के माध्यम से कई नए नोटिस जारी किए जा रहे हैं, जिसमें VPO EXAM को लेकर भी नोटिफिकेशन जारी होने वाला है, जिसमें VPO EXAM के संबंधित अभ्यर्थियों की शॉर्टलिस्टिंग का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर बताया जाएगा। आयोग ने हाल ही में इस तमाम मुद्दों को लेकर मीटिंग की थी और आने वाले सप्ताह में इसको लेकर जो अनाउंसमेंट है वो भी की जाएगी। Thank you for watching this video.